ओम शान्ती पांच अगस्त दोख़जार च्वावीस प्यारी मीठे बाबा के आज के मधुर महवाकिल आजखी मोडी के कुछ मुख्य पॉइंट्स आज बाबा हमें समझाते कि हम बच्चों को विश्व कल्यानकारी बनने के लिए हद के मेरे मेरे को छोड़ बेखत में रहना है देही अभिमानी हो पॉतों को आप समान बनाने की सेवा करनी है आराम पसंद नहीं बनना है प्रकृती चीत बनने के लिए प्रकृती के पदार्थों के प्रति कोई सोक्षी आसकती नहीं रख संपूर्ण न्यारा बनना है तो चलिए सुनते हैं आज की बाबा की मीठी प्यारी मुर्ली ओम शांती बाबा कहते मीठे बच्चे तुम्हारे में ओनिस्ट वह है जो सारे युनिवर्स की सेवा करे पौतों को आप समान बनाएं, आराम पसद न हो प्रश्न, तुम ब्रामन बच्चे, कौन से बोल कभी भी बोल नहीं सकते हो उत्तर, तुम ब्रामन ऐसे कभी नहीं बोलेंगे कि हमारा ब्रह्मा से कोई कनेक्शन नहीं हम तो डायरेक्ट शिव बाबा को याद करते हीं बिना ब्रह्मा बाब के ब्रामन कहला नहीं सकते जिनका ब्रह्मा से कनेक्शन नहीं अर्थार जो ब्रह्मा मुख्वंचावली नहीं वे शुद्र ठहरें। शुद्र कभी देवता नहीं बन सकते हैं। ओम शाहती रुखानी बाप बैठ समझाते हैं दादा के द्वारा। बच्चे म्यूजियम अथ्वा प्रदर्शनी का उदगाटन कराते हैं। परन्तु उदगाटन तो बेहत के बापने कपसे करनिया हैं। अब ये शाखाएं अथ्वा ब्रांचिस निकलती रहती हैं। पाठशालाएं पहुत चाहिए ना। एक तो है ये पाठशाला जिसमें बाप रहती हैं। इसका नाम रखा है मधुबन। बच्चे जानते हैं मधुबन में सदैफ मुडली बचती रहती है। किसकी भगवान की। अब भगवान तो है निराकार। मुडली बजाते हैं साकार रत्वारा। उनका नाम रखा है भाग्य शाली रत। ये तो कोई भी समझ सकते हैं। इसमें बाप प्रवेश करते हैं। ये तो तुम बच्चे ही समझते हो। और तो कोई न रच्षता को न रच्षना के आधी वध्य अंत को जानते हैं। सिर्फ बड़े आदमी गवर्नर आदी हैं तो उनसे उदगाटन कराते हैं। ये भी बापा हमेशा लिखते रहते हैं कि जिनसे उदगाटन कराते हूं उनको पहले परिचे देना है। बाप कैसे नई दुनिया स्थापन करते हैं। उनकी ये प्रांचस खुल रही हैं। कोई से खुल वाते हैं ताकि उनका कल्यान हो जाए। कुछ समझें कि बरोबर बाप आया हुआ है। ब्रह्माद्वारा स्थापना हो रही है। विश्व में शांती के राचे की पा आदी सनातर देवी देवता धर मखी। उसका उदगाटन तू हो चुका है। अभी ये खुल दी जाती है। बाप को ही आकर नौलेज देनी है। ये नौलेज परम पिता परमातमा में ही रहती है। इसलिए उनको ही यान सागर कहा जाता है। रुहानी बाप में ही रुहानी क्यान है जो आकर रुहों को देते हैं। समझाते हैं। ये बच्चों, ये आतमाओं। तुम अपने को आत्मा समझू। आत्मा नाम तो कॉमंड है। महान आत्मा, पुन्य आत्मा, बाप आत्मा कहा जाता है। तो आत्मा को परंपिताप परमात्मा बाप भी समझा रहे हैं। बाप क्यों आएंगे? जरूर बच्चों को वर्सा देने लिए। फिर सतो प्रधान नई दुनिया में जाना है। वर्ल्ड की हिस्ट्रिंग जिवरफी रिपीट कहा जाता है। नई अथ्वा पूरानी दुनिया मनुष्यों की ही है। बाप कहते हैं, मैं आया हूँ नई दुनिया रचने। बिगिर मनुश्यों के तो दुनिया होती नहीं, नई दुनिया में देवी देवताओं का राज्य था, जिसकी अब फिर से स्थापना हो रही है, अभी तुम बच्चे शोद्र से ब्रामन बने हो, फिर तुमको ब्रामन से देवता बनाने आया हो, तुम यह सुना सकते हो कि बा पाक ऐसे समझाते हैं, तुम नई दुनिया में कैसे जा सकते हो, अभी तो तुमारी आत्मा पतित विकारी है, सो अब निर्विकारी बनना है, जन जन मांतर के बापों का वोजा सिर पर है, पाक कब से शुरू होते हैं, बाप कितने वर्ष्ण के लिए पुन्य आत्मा बनात हैं, ये भी तुम बच्चे अभी जानते हो, 21 चल तुम पुन्य आत्मा रहते हो, फिर पाप आत्मा बनते हो, जहां पाप होता है, वहां दुखी होगा, पाप कौन से हैं, वे भी पाप बतलाते हैं, एक तो तुम धर्म की ग्लानी करते हो, कितने तुम पतित बन गई हो, पतित पावन आओ, सो अब मैं आया हूँ, पावन बनाने वाले बाप को तुम गाली देते, ग्लानी करते हो, इसलिए तुम पाप आत्मा बन पड़े हो, कहते भी हैं, ये प्रभू जन जन मांतर का पापी हूँ, आकर पावन बनाओ, तो बाप समझाते हैं, कि जिसने सबसे 80-80 जन्म लिए हैं, उनके ही बहुत जन्मों के अंत में परवेश करता हूँ, बाबा, बहुत जन्म किसको प्यते? बच्चे 84 जन्म को, जो पहले पहले आए हैं, वही 84 जन्म लेते हैं, पहले तो यही लक्ष्मी नारायन आते हैं, यहां तुम आते ही हो, नर्स से नारायन बनने की लिए, कथा भी सत्य नारायन की सुनाते हैं, कब राम सीता बनने की कथा सुनाई है किसी ने, उसकी ग्रानी की हुई है, बाप बनाते ही हैं नर्स से नारायन, नारी से लक्ष्मी, जिनकी कभी कोई निंदा नहीं करते हैं, बाप कहते हैं, मैं राज योग सिखलाता विष्णु के दो रूप ये लक्ष्मी नारायन है, छोटे पन्मी राधी कृष्ण है, ये कोई भाई बेहन नहीं, अलग-अलग राजाओं की बच्चे थे, वे महाराज कुवार, वे महाराज कुवारी, जिनको सुयमवर के बाद लक्ष्मी नारायन कहा जाता है, ये सब बा जिनकी बुद्धी में बैठी होंगी, उनकी ही बुद्धी में बैठेंगी। इन लक्ष्मी नारायन, राधी, कृष्ण, आदी सब के मंदर हैं। विश्नु का भी मंदर हैं। जिनको नर्ण नारायन का मंदर कहते हैं। और फिर लक्ष्मी नारायन का अलग-अलग मंदर भी ब्रम्मा का भी मंदिर है ब्रम्मा देवता नमा फिर कहते शिफ परमातमाय नमा वे तो अलग हो गया ना देवताओं को कभी भगवान थोड़े ही कहा जाता है तो बाप समझाते हैं पहली जिससे उदगाटित कराना है उनको समझाना है विश्व में शांती स्थापन अर्थ भगवान ने फांडीशन लगा दिया है विश्व में शांती लक्ष्मी नारायन के राचे में थी ना ये सत्युक्य मालिक थे ना तो बनश्य को नर से नारायन नारी से लक्ष्मी बनने की ये बड़ी कौडली युनिवरसिटी है अथ्वा इश्वर ये विश्व विद्या विश्व विद्यालय तो पौतोंने नाम रख़्े हैं. वास्तव में वे कोई वर्ल्ड युनिवर्सिटी है नहीं? युनिवर्स तो सारी विश्व हो गई. सारे विश्व में बीहद का पाप एक ही कॉलेज खोलते हैं. तुम जानते हो विश्व में पावन बनने की विश्व विद्यालय केवन ये एक ही है जो पाप स्थापन करते हैं। हम सारे विश्व को शान्तिधाम, सुखधाम ले जाते हैं। इसलिए इसको कहा जाता है इश्वर ये विश्व विद्यालय। इश्वर आकर सारे विश्व को मुक्ति, जीवन मुक्ति का वर्सा देते हैं कहां बाप की बात, कहां ये सब क्याते रहते युनिवर्सिटी युनिवर्स अर्थात, सारी दुनिया को चेंज करना ये तो बाप का ही काम है हमको ये नाम रखने नहीं देते और गवर्मिंट खुद रखती है ये तो तुमको समझाना है वे भी पहने तो नहीं समझाएंगे बोलो, हमारा नाम ही है ब्रह्मा कुवार कुवारिया इनका ब्रह्मा नाम ही तब पड़ा है जब भापने आकर रत बनाया है प्रजापिता नाम तो मशूर है ना वे आया कहां से उनके बाप का नाम क्या है ब्रह्मा को देवता दिखाते है ना देवताओं का बाप तो ज़रूर परमातमा ही होगा वे है रच्तार ब्रह्मा को कहेंगे पहली-पहली रच्ना उनका बाप है शिव बाबा, वे कहते हैं मैं इन में प्रवेश कर इनकी पहचान तुमको देता है, तो बच्चों को समझाना है, ये इश्वर ये म्यूजियम है, बाप कहते हैं मुझे पुलाया ही है ये पतित पावन आओ, आकर पतित से पावन बनाओ, अब हे बच्चों, हे आतमाओं, तुम अपने बाप को याद करो, तो पतित से पावन बन जाएंगे, मन मनाभव ये अक्षर तो गीता के ही है, भगवान एक ही ज्यान सागन पतित पावन है, श्री कृष्ण तो पतित पावन हो न सके, मैं पतित दुन्या में आना सके, पतित दुन्या में पतित पावन बाप ही आएंगे, अब मुझे याद करो, तो पाप भस्म होंगे, कितनी सेयज पात है, भगवान वाच अक्षर जरूर कहना है, परंपिता परमात्मा कहते हैं, काम विकार महाशत्रू है, पहने निर्विकारी दुन्या थी, अब विकारी दुन् है, निर्विकारी होंगे, तो फिर सुखी सुख होगा, तो ये समझाना है, भगवान वाच काम महाशत्रू है, इस पर जीत पाने से तुम जगत जीत पनेंगे, एक बाप को याद करो, हम भी उनको याद करते हैं, जैसे कोई कॉलेज खुलता है, तो उसका भी टीचर्स मुकरर हैं, टीचर को भी ख्याल जरूर रखना चाहिए, बाबा नए नए सेंटर्स पर अच्छी अच्छी ब्रामनिया यानि टीचर्स को रखते हैं, इसलिए कि जल्दी चल्दी आप समान बना कर फिर और सेंटर्स पर भागना चाहिए, सर्विस को उठाने नही देखेंगे कौन-कौन ठीक रेती मुर्णी पढ़कर सुना सकते हैं, समझा सकते हैं, तो उनको कहेंगे अब तुम यहां बैट, क्लास चलाओ, ऐसी ट्रायल कराकर उनको बिठाकर, चला जाना चाहिए, और जगह सेंटर्स जमाने ब्रामनियों का काम है, एक सेंटर जमाया, फिर जाकर और सेंटर जमावें, एक-एक ठीचर को दस-बीज सेंटर्स स्थापन करने चाहिए, बहुत सर्विस करनी चाहिए, दुकान खोलते जाएं, आप समान बनाकर कोई को छोड़ते चाहिए, दिल में आना चाहिए, कोई को आप समान बनाकर तयार करूं, तो और सेंटर खुलें, परन्तो ऐसे ओनिस्ट कोई विरले रहते हैं, ओनिस्ट उसको कहा जाता है, जो सारी युनिवर्स की सेवा करें, एक सेंटर खोला, आप समान बराया, फिर दूसरे स्थान पर सेवा की, एक ही स्थान पर अटक नहीं ज आना चाहिए, अच्छा, किसको समझा नहीं सकते हो, तो और काम करो, उसमें दे अविमान नहीं आना चाहिए, मैं तो बड़े घर की हूँ, ये काम कैसे करूं, हमको दर्ध होगा, थोड़ा भी काम करने से भड़ी दुखेगी, इसको दे अविमान कहा जाता है, कुछ भी सम ये ना, जो फिर वे भी लिखे, कि बाबा, फ्लानी ने हमको समझाया, हमारी जीवन बना दी, सर्विस का सबूत मिलना चाहिए, एक-एक ठीचर बनना चाहिए, फिर खुद ही लिखे, बाबा, हमारे पिछाड धेर संभालने वाले हैं, हमने बहुत आप समान बनाए हैं, हम सेंटर खोलते जाएं, ऐसे बच्चे को कहेंगे फूल, सर्विस ही नहीं करेंगे, तो फूल कैसे बनेंगे, फूलों का भी बगीचा है ना, तो उद्गाटन करने वाले को भी समझाना चाहिए, हम ब्रह्मा कुमार कुवारिया हैं, शुद्र से ब्रामन बन देवता बनते ह बाप इस ब्रामन कुल और सुरेवंची, चंद्रवंची कुल की स्थापना करते हैं, इस समय तो सब शोद्र बर्न के हैं, सत्यू में देवता बर्न के थे, फिर क्षत्रिय वैशे बर्न के बने, बाबा जानते हैं कितनी पॉइंट्स, बच्चे फूल जाते हैं, पहने पहन ब्रामन वर्ण, प्रजा पिता ब्रह्मा की ओलाद, ब्रह्मा कहां से आए, ये ब्रह्मा बैठा है न, अच्छी रीती समझाना चाहिए, ब्रह्मा द्वारा स्थापना, किस के, ब्रामनों के, फिर उन्हों को शिक्षाते देवता बनाते हैं, हम बाप से पढ़ रहे हैं, उ अर्जुन प्रति, अब अर्जुन कौन था, किसको पता नहीं, तुम जानते हो, हम ब्रह्मा की ओलाद, ब्रामन हैं, अगर कोई कहते हम तो शिव बाबा की बच्चे हैं, ब्रह्मा से हमारा कनेक्षन नहीं, तो फिर देवता वे कैसे बनेंगे, ब्रह्मा के थ्रूही बनें शिव बाबा ने तुमको कैसे, किस द्वारा कहा, मुझे याद करू, ब्रह्मा द्वारा कहा न, प्रजा पिता ब्रह्मा के तो बच्चे हो न, ब्रह्मा कुमार कुमारी, कहलाते हो, हम ब्रह्मा के बच्चे हैं, तो जरूर ब्रह्मा याद आएगा, शिव बाबा ब्रह्मा तन से पढ़ाती हैं बनने मुश्किन है ब्रामन बन शिर्व बाबा को याद करने बिगर देवता बन कैसे सकेंगे इसमें मुझने की भी दरकार नहीं तो उद्गाटित करने वालों को भी समझाना है कि बाप द्वारा उद्गाटन हो चुका है आपको भी बताते हैं कि सिर्फ बाप को याद करो तो पाप खट जाएंगे वे बाप ही पतित पावन है फिर तुम पावन बर देवता बन जाएंगे बच्चे बहुत सर्विस कर सकते हैं बोलो हम बाप का पैगाम देते हैं अब करो न करो तुम्हारी मरसी हम पैगाम दे कर जाते हैं और कोई भी रीती से पावन होना ही नहीं है जब पुर्शार्थ मिले सर्रिस करो समय तो पहाँत मिलता है अच्छा मीठे मीठे सिखिनदे बच्चों ब्रती मादबिता बाप तादा का याद प्यार और गुद मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप तादा को दिल वर जान सिखवा प्रेम से नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते जी, गुद मॉनिंग बाबा, शुक्रिया बाबा, धारना के लिए मुख्य सार पहला पॉइंट, नए नए सेंटर्स की वृद्धी करने के लिए, आप समान बनाने की सेवा करनी है सेंटर्स खोलते जाना है, एक जगा पर बैठना नहीं है दूसरा पॉइंट, फूलों का बगीचा तयार करना है हर एक को फूल बनकर दूसरों को आप समान बनाना है किसी भी सेवा में दे अभिमान न आहे वर्दान, सर्व पदार्थों की आसक्तियों से न्यारे, अनासक्त प्रकृती चीत भव अगर कोई भी पदार्थ करमेंद्रियों को विछनित करता है अर्थार आसक्ति का भाव उत्पन होता है तो भी नारे नहीं बन सकेंगे इच्छाएं ही आसक्तियों का रूप है कई कहते हैं इच्छा नहीं है लेकिन अच्छा लगता है तो ये भी सूक्ष्व आ सकती है इसकी महीन रूप से चेकिंग करो कि ये पदार्थ अर्थाथ अल्पकान सुख के साधन आकर्शे तो नहीं करते हैं ये पदार्थ प्रकृती के साधन है जब इनसे अना सक्त अर्थाथ न्यारे बनेंगे तब प्रकृती चीत बनेंगे स्लोगन मेरे मेरे के जमिने को छोड बेहत मी रहो तब कहेंगे विश्व कल्यान कारी ओं शान्ति